किसी इंसान को उसकी गलती की सजा देना जायज है लेकिन मध्यम युक के दुरान ऐसी सजा दी जाती थी जिसे सुनकर ही हमारी रूख आप जाए मध्यम युक को मनुश्य के इतिहास का सबसे बरबर युक माना जाता है इस काल में अनेकों बरबर लड़ाईयां लड़ी गई अपने दुश्मनों, विद्रोईयों या कानून तोड़ने वालों को सजा देने के लिए ऐसे बरबर, वहशी तरीके इस युक में इजात किये गए जिनके बारे में सुनकर ही आपकी रूख आप उठेगी सजा के लिए इन तरीकों को देखकर ही अन्य लोगों की अपरात करने की हिम्मत नहीं होती थी आज इस वीडियो में हम आपको मध्यम्यूग में सजा देने के ऐसे 10 कौपरात तरीकों के बारे में बताएंगे नमस्कार दोस्तों मैं हूँ खुशाल रहाओ और आप देख रहे हैं प्राचिकिन रहस से वीडियो में दिखाएगे दृष्य आपको विचलित कर सकते हैं कमजोर दिल लोग इस वीडियो को ना देखें इंपेल्मेंट पंदरवी सदी में वेलात तिर्तिय वालाशिय का राजकुमार था वेलात को ड्रैकुला के नाम से भी जाना जाता है ऐसा इसलिए क्योंकि वे बेहद निर्दई था अपराज सिद होने पर मैं धारदार पोल को पीडित की शरीर के आरपार करने का हुक्म सुनाता था पोल की मुटाई इतनी होती थी कि उसे देख किसी भी इंसान की रूखाब उठे जिस शक्ष को ये सजा मिलती थी उसे जबरन धारदार पोल पर बैठने के लिए मजबूर किया जाता था पोल दीरे दीरे उसके शरीर को चीरता हुआ बाहर निकल जाता था समानत्या पीडित को पोल पर इस तरह बठाय जाता था कि पोल का नुकिला हिस्सा शरीर को होता हुआ ठोड़ी पर आकर एक बार रुक जाए और फिर धीरे धीरे ठोड़ी की हट्डी को पार करे ऐसा इसलिए किया जाता था ताकि मुझरिम को जादर समय तक पीड़ा भुगदनी पड़े इस तरह से पोल लगने पर तीन दिन की असानिया पीड़ा जहलने के बाद आकरकार पीडित की मौत हो जाती थी कहते है कि वलाद ने अपने शाषिन काल में दो लाख से लेकर तीन लाख लोगों को यह सजा दी थी वलाद इस कदर जालिन था कि उसे खाना खाते वक ऐसा देखने में बड़ा आनंदा था जरा सोचिये तब हैवानियत किस कदर सिर्चड़ कर बोलती थी जूडस क्रेडल यहुदी पालना एक बार की देखने में धारदार पोल से जरा कम कश्टदाई लगे लेकिन यह इनसान को तरपा तरपा कर मारने वाला हतियार था लोगों को नगन कर यहुदी पालना पर बिठाये जाता था प्रताडना की यह प्रक्रिया बेहत खौफनाख होती थी पीडित को तीन जगह से बंदे एक रिंगनुमा खाली सीट पर लटका दिया जाता था फिर इसके नीचे यहुदी पालने को लगाया जाता इस दोरान पीडित के पैर को रस्टी से बांज दिया जाता था जिसे खड़े कुछ लोग पकड़े होते थे सजा का आदेश मिलते ही लोग रस्टी को एकदम से खीच देते गौरतलब है कि इस्तरी को उल्टा और पुरुष को सीधे इस जानलेवा हतियार पर बिटा कर सजादी जाती थी इस सजा के दोरान लोग घंटो रस्टी को खीचते रहते थे कभी दर्थ को बढ़ाने के लिए पीडित पर अतिरिक्त वजन भी लटका दिया जाता था कौफिन टॉर्चर इसे कौफिन प्रताड़ना कहा जाता था मध्यम्यूग में ये काफी परचलित था अगर आपको ध्यान हो तो किसी हॉलिवूड फिल्म में अपने इस तरह से सजा देते हुए देखा होगा पीडित को इस पिजड़े में कैद किया जाता था ताकि वे अपनी जगा से हिल ना सके इसके बाद पिजड़े को किसी पेड़ से लटका दिया जाता था इस तरह की सजा इर्शनिंदा जैसे गंभी अपरात के लिए दी जाती थी पीडित को या आदम खोर जानवर काट खाते थे या फिर पक्षियों का अन्निवाला बनता था हालांकि देखने वाले पीडित का दर्द बढ़ाने के लिए उस पर पत्तर से भी हमला करते थे दरैक जिसे की सामान्य बाश्या में हड़ी तोड़ श्या कह सकते हैं मध्यम्यूग में इस पर ताड़ना को सबसे दर्दनाग माना जाता था हड़ी तोड़ श्या एक लकड़ी का फ्रेम है इसमें लकड़ी के दो पट्टे होते थे जो लिवर के सहारे उपर की और उठाए जाते थे लिवर श्या के दोनों और होता था दोनों पट्टों पर नुकीले कीले होती थी सजा देते वक्त पीडित के हाथ पाउं बांद कर उसे इस पर लेटा दिया जाता था फिर शुरू होता था प्रताड़ना का खेल शोया के दोनों और एक एक वेक्ती लिवर को मजबूती से उठाता और जैसे जैसे पट्टा उठता पीडित की हड्या कड़कड़ाट की अवाज के साथ तूट जाती यह खेल तब तक चलता जब तक पीडित दमना तोड़ दे ब्रेस्ट रिपर यह प्रताड़ना सिर्फ महिलाओं को दी जाती थी अगर कोई महिला दूसरे पुरुष के साथ अंतरेंग संबंद बनाती पाई जाती या फिर उस पर इस तरह का अरोब साबिध होता तो ब्रेस्ट रिपर के जरिए उसे प्रताड़ना दी जाती थी रिपर को महिला के ब्रेस से लगा कर जोर से दबा दिया जाता था हालंकि हेवानियत की इंतिहा इतनी ही नहीं चिम्टा नुमा इस हतियार को पहले आँग पर तपाया जाता था इस प्रताणना के दोरान पीडितिया के उभार को पूरी तरह से बाहर निकाल दिया जाता था इस सजा में अधिकतर इस्तिरियों की मौत हो जाती थी और जो भी जिंदा बज़ जाती थी उनकी जिंद की मौत से बदतर होती थी तस्वीर में देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यह चोटा सा हतियार पीडित के लिए कितना कश्टदाइक साबित हो सकता है इस हतियार का इस्तिमाल बच्चा किराने वाली महिलाओ जूट बोलने वालों और होमोसेक्शल लोगों पर होता था यह नुकीला हतियार उपर लगा पेच गुमाने पर चार हिस्सों में बट जाता है इस हतियार को जूट बोलने वालों के मुँ में एबोशन करने वाली महिलाओं की योनी में और होमोसेक्शल लोगों की गूदा में डाल कर इसके पेच को गुमाया जाता था जैसे जैसे पेच घूमता यह बड़ा होता जाता था जिससे कि पीडित को असहिन यह दर्द होता था फिर उसकी खाल फट जाती थी और हड्या तूट जाती थी अंत में अभी युक्त की मृत्य हो जाती थी ब्रेकिंग वील को कैथरीन वील के नाम से भी जाना जाता था इससे पीडित जिन्दा नहीं बसता था लेकिन यह उसे इतना तडपा कर मारता था कि देखने वालों की रूख आप उठती थी पीडित को वील से बांद कर उस पर हतोड़े से तब तक प्रहार किया जाता था जब तक उसके शरीर की हड्या नहीं तूड़ जाती फिर मरने के लिए उसे छोड़ दिया जाता कभी कभी पीडित को एक उचे वील पर रखा जाता था ताकि पक्षी उस हाथ पे टूटे इंसान को जिंदा ही खा सकें ऐसा भी कहा जाता है जिन पर दया आ जाती थी उनकी सिर्फ च्छाती और पेट पर ही हतोडे से परहार किया जाता था हालंकि पीडित को किसी भी सूरत में जिंदा नहीं बख्षा जाता था यह सजा पीडित को घोर वे गंभीर अपरात के लिए दी जाती थी इसमें एक खंबे के सहारे पीडित का पैर बांद कर उसे उल्टा लटका दिया जाता था उल्टा इसले लटकाया जाता था ताकि उसके दिमाग तक बलड सप्लाई चालू रहे और वो इंसान जादा समय तक जिंदा रहे इसके बाद शुरू होता था मौत का केल एक बड़ी आरी लेकर उसको बीच में से दीरे दीरे काटा जाता था दीरे दीरे इसले काटा जाता था ताकि उससे जादा समय तक दर्द जीलना पड़े कुछ मुझरुमों को बीच में से दोपाड कर दिया जाता था जबकि किसी किसी को आदा काट कर ही छोड़ दिया जाता था यह मद्यम काल में स्पेन में प्रयोग होने वाली आम तकनीक थी तस्वीर में आप देख सकते हैं कि एक टोपी नुमा यंत प्रताडना के लिए बनाया गया है पीडित का सर इस टोपी में जकड दिया जाता था इसके बाद एक व्यक्ती धीरे धीरे लिवर को गुमाने लगता था जैसे जैसे लिवर गुमता टोपी में लगे रोड पास आने लगते फिर एक जटके से पीडित का सर आवाज के साथ फट जाता दिनी स्पिटर यह हतियार भी स्पेन में ही काम में लिया जाता था इस हतियार को देखते ही आप अंताजा लगा सकते हैं कि यह है कितना खतरनाक होगा इसे नी स्पिटर के नाम से जाना जाता था इसमें पैरों के घुटनों को फसा कर इसे दबा दिया जाता था जिससे की अपरादी के घुटनों के हड्डिया तूट जाती थी इस हतियार के प्रयोग से किसी भी वेक्ति की जान तो नहीं जाती थी पर उस इंसान के गुटने किसी काम के नहीं रहते थे कभी कभी इस प्रताड़ना का प्रयोग गुटनों के अलावा कोनी पर भी किया जाता था तो ये थे वो दस तरीके जिने मध्य युग में सजा देने के लिए इस्तेमाल किया जाता था हमें इश्वर का शुक्र गुजार होना चाहिए कि हम अब ऐसे युग में हैं जहां किसी भी अपरात की सजा इतनी भयावक नहीं है दोस्तो आज की इस एपिसोड में बस इतना ही वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप हमारा ये चैनल की